नागरिक्ता संसोधन कानून के खिलाव सुप्रिम कोट में एक और याचिका की गई है ये याचिका एसोशियेशन फॉर प्रोटेक्शन आफ सिवल राइट्स नाम की संस्था ने दाखिल की है इस याचिका में नागरिक्ता संसोधन कानून के अलावा नागरिक्ता कानून 1955 की धारा को भी चनौती दी गई है इस धारा के मताबिक अलग-अलग समय में भारत में जन्में लोगों के लिए अलग-अलग नियम है नागरिक्ता संसोधन कानून के खिलाव सडकों पर विरोध प्रदर्शन तो हो ही रहा है अदालतों में भी लड़ाई चल रही है इसी सिलसिले में शुकरवार को Association for Protection of Civil Rights नाम की संस्था ने सुप्रिम कोट में एक और याचिका दायर की है इस याचिका में याचिका करता ने नागरिक्ता संसोधन कानून 2019 नागरिक्ता कानून 1955 की धारा 3.1 और नागरिक्ता कानून 1955 के तीसरे सेड्यूल को अस्सम्विधानी करार दिया है आपको बता दे याचिका में कहा गया है कि नागरिक्ता कानून 1955 की धारा तीनेक भारत में अलग अलग समय में जन्में बच्चों को नागरिक्ता देने के लिए अलग अलग शर्त पे रखा जाता है याचिका में बच्चों के अधिकार पर खास तोर पर जोर दिया गया है इसमें कहा गया है कि इसके प्रावधान ऐसे है कि कुछ बच्चों को कहीं की नागरिक्ता नहीं मिल पाती है और ऐसा करना संयुक्त राष्ट के मूल्य और सिधानतों का उलंगन है बतादे नागरिक्ता संसोधन कानून का विरोध जारी है वहीं कई राज्यों में नागरिक्ता कानून के समर्थन में भी कुछ लोग प्रदर्शन कर रहे हैं नागरिक्ता संसोधन कानूंद की वैदिता को कोट में चुनौती देने वालों में कई गैर सरकारी संगठन नेता भी शामिल है SPN 9 News से नाजमिन की रिपो